हिंदू विजय युग प्रवर्तक, प्रख्यात विचारक, राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ के प्रचारक, हिंदू दर्शन के चिंतक होन्गासान्द्रा वेण्कटरमइया शेषाद्री जी का जीवन एक ऋषि की भांति गुजरा। उनके द्वारा कन्नड़ भाषा के प्रसिद्ध ग्रंथ युगावतार का हिंदी में हिंदू विजय युग प्रवर्तक नाम से अनुवाद किया गया है। इस पुस्तक में महान राष्ट्रनायक, राष्ट्रपुरुष वीर शिवाजी की गौरव गाथा का उल्लेख है। हिंदू विजय युग प्रवर्तक पुस्तक में शामिल अध्यायों की बात की जाए तो पुस्तक में आठ अध्याय हैं, जिन्हें एक एक भाग में विभक्त किया गया है। पुस्तक के शिवावतार अध्याय में स्वराज का शुभारंभ शामिल है। दूसरे अध्याय में प्रथम प्राण संकट का वर्णन दैत्यसंहार नाम से किया गया है। पुस्तक के तीसरे अध्याय पन्हालगढ़ को पावनखिंड भाग में विभक्त किया गया है। इसी तरह पुस्तक के चौथे अध्याय शाइस्ता खान के शासन को सूरत की लूट भाग में व्यक्त किया गया है। पुस्तक के पांचवें अध्याय जय सिंह की दक्षिण मुहिम को छत्रपति शिवाजी का उत्तर में प्रयाण भाग में व्यक्त किया गया है। इसी तरह पुस्तक के छठे अध्याय राज्य विस्तार का उल्लेख राज्याभिषेक में किया गया है। पुस्तक के सातवें अध्याय दक्षिण दिग्विजय को महाप्रयाण भाग में बताया गया है, जबकि हिंदू विजय युग प्रवर्तक पुस्तक के अंतिम अध्याय राष्ट्रीय युगावतार का वर्णन मानवता का अमर आभूषण भाग में किया गया है। हिंदू विजय युग प्रवर्तक पुस्तक वीर शिवाजी के चरित्र पर आधारित है, जिसमें शिवाजी से जुड़े अनेक महत्वपूर्ण प्रसंगों को शामिल किया गया है। पुस्तक के एक प्रकरण को पढ़कर अनुभव होता है कि शिवाजी बचपन से ही कितने निडर और निर्भीक थे। एक बार उनके पिता शाहजी उन्हें लेकर बीजापुर के बादशाह के दरबार पहुंचे। शिवाजी ने देखा कि बादशाह के दरबार में आने वाले सभी लोग तीन बार झुककर उन्हें कॉर्निश कर रहे हैं। शाहजी ने भी अपने पुत्र से कहा, शिवा, सुल्तान को सलाम करो। मगर मात्र बारह वर्ष के शिवा के अंतर्मन से आवाज आई कि तू इस क्षुद्र विधर्मी के सामने अपना सिर नहीं झुकाएगा। हिंदू विजय युग प्रवर्तक पुस्तक में बताया गया है कि राष्ट्र का अभिमान ही शिवाजी की पूंजी थी। उनका युद्ध कौशल, उनकी वीरता, उनकी कार्यकुशलता, उनकी विलक्षण क्षमता और उनकी न्यायप्रियता का उल्लेख इस किताब में विस्तार पूर्वक किया गया है। अपनी युवा अवस्था में ही शिवाजी ने किस तरह एक हाथ से बीजापुर के तख्त को हिला दिया था और दूसरे हाथ से दिल्ली के शहंशाह की दाढ़ी को भी भारी झटका दिया था। इस पुस्तक में शिवाजी के राजनीतिक गुणों का भी वर्णन किया गया है। एक प्रसंग में लिखा गया है कि बीजापुर के सेनापति अफजल खान से बातचीत के लिए जब एक समझदार व्यक्ति का चयन किया जाना था, तब शिवाजी की पारखी नजरों ने बेहद निष्ठावान और चतुर गोपीनाथ पंत को अपना राजदूत चुना और उन्हें उनके पास भेजा। गोपीनाथ पंत को शिवाजी काका कहकर संबोधित करते थे। उन्हें इस बात का पता था कि अफजल खान के समक्ष गोपीनाथ पंत उनकी बातों को प्रभावपूर्ण तरीके से प्रस्तुत करेंगे। इस पुस्तक के एक महत्वपूर्ण प्रसंग में लिखा है कि अफजल खान के संहार के 18 दिनों के भीतर ही शिवाजी ने पन्हालगढ़ का सारा भूभाग अपने स्वराज में शामिल कर लिया, जिसके कुछ ही दिनों के बाद बसंतगढ़, कल्याणगढ़ जैसे अभेद्य किले भी शिवाजी के कब्जे में आ गए। शिवाजी का विजय अभियान लगातार बढ़ता जा रहा था। बाजीपुर के बादशाह आदिल शाह को दिन रात शिवाजी का भय सताने लगा। उस वक्त भारत में व्यापार करने वाले डचों, पुर्तगालियों और अंग्रेजों ने अपने देशों को भेजे पत्रों में इस बात का उल्लेख किया है कि भारत में तीन शब्दों वाले नाम शिवाजी बड़े बड़े बादशाहों को लगातार भयभीत कर रहा है। आदिल शाह तो शिवाजी से इतना भयभीत था कि उसने औरंगजेब को चिट्ठी लिखकर कहा कि शिवाजी काफिरी रियासत की बुनियाद डाल रहा है, इसलिए दिल्ली से हमारी मदद के लिए सेना भेजी जाए। पुस्तक के एक प्रसंग में लिखा है कि आदिल शाह के सेनापति सिद्दी जौहर को जब यह खबर मिली कि शिवाजी किले से निकल गए तो वह पागल हो उठा। उसने अपने दामाद सिद्दी मसूद को हुक्म दिया कि अभी शिवाजी को खोज कर ढूंढ निकालो, वह बहुत ज्यादा दूर नहीं पहुंचे होंगे। सिद्दी मसूद हजारों सिपाहियों को साथ लेकर जंगल की तरफ दौड़ पड़ा। कुछ ही दूर उन्हें महाराज की पालकी उठाए कुछ लोग मिले। उन लोगों ने बताया कि पालकी में शिवाजी महाराज हैं। सिद्दी मसूद सभी को पकड़कर सिद्दी जौहर के पास ले आया। सभी खुशी से झूम रहे थे कि उन्होंने आखिर शिवाजी को पकड़ ही लिया। अब आदिल शाह उन्हें मुंह मांगा इनाम देगा, मगर जल्द ही सभी की खुशी दुख में बदल गई जब उन्हें पता चला कि पालकी में शिवाजी महाराज नहीं बल्कि उनका हज्जाम था। यह बात पता चलते ही सैनिक फिर विशालगढ़ किले की ओर दौड़े, मगर तब तक शिवाजी बहुत दूर निकल चुके थे। मुगल बादशाह औरंगजेब के अंदर शिवाजी को लेकर कितना खौफ था, यह प्रसंग इस पुस्तक में पढ़ने को मिलता है। शिवाजी जब औरंगजेब के दरबार में आने वाले थे तो औरंगजेब ने अपना तख्त काफी ऊंचाई पर लगवा लिया। औरंगजेब को अंदेशा था कि शिवाजी 40-50 हाथ तक छलांग लगाकर किसी का भी सिर कलम कर सकते हैं। औरंगजेब ने अपने चारों तरफ 2000 सैनिकों को तैनात कर रखा था और अपने पूरे शरीर को लोहे के चितवन से ढक रखा था। उसे डर था कि शिवाजी कहीं उसके प्राण भी ना हार लें। प्रसिद्ध इतिहासकार डगलस ने इस घटना का उल्लेख अपने लेखों में किया है। हिंदू विजय युग प्रवर्तक पुस्तक में कई ऐसे प्रसंग हैं जिन्हें पढ़कर आभास होता है कि हिंदू राष्ट्र की कल्पना के लिए शिवाजी ने कितना कष्ट सहा। औरंगजेब की कैद से शिवाजी मिठाई के बड़े बड़े पिटारों में बैठकर निकल गए और मुगल सैनिकों को खबर भी नहीं हुई। शिवाजी की यह अद्वितीय प्रतिभा देखकर औरंगजेब की आंखें भी फटी की फटी रह गईं। शिवाजी महाराज जब वापस महाराष्ट्र लौटे तो इस समाचार से दक्खन के दुश्मनों के छक्के छूट गए।
हिंदू राष्ट्र की परिकल्पना के लिए शिवाजी ने किस तरह ध्येय निष्ठा के साथ जीवन भर संघर्ष किया, इस पुस्तक में विस्तार से इन प्रसंगों का उल्लेख किया गया है। शिवाजी की सर्वाधिक सफलता उनके साथ जुड़े निष्ठावान लोगों की पूरी टुकड़ी थी, जिसमें एक से बढ़कर एक राष्ट्रवीर थे। वास्तव में इस पुस्तक के अध्ययन से हमें शिवाजी की उच्चतम शिखर, अनुशासन प्रियता, न्याय, उदारता, विरक्ति, निर्मोही वृत्ति और सहृदयता का पता चलता है। शिवाजी के जीवन पर आधारित यह एक महत्वपूर्ण पुस्तक है। हिंदू विजय युग प्रवर्तक पुस्तक में वीर शिवाजी के जीवन से जुड़े अनेक महत्वपूर्ण प्रसंगों का विस्तार पूर्वक उल्लेख किया गया है। शिवाजी जैसे महानायक के जीवन के विभिन्न पहलुओं का वर्णन बखूबी किया गया है इस पुस्तक में। वास्तव में यह पुस्तक बेहद उपयोगी और ज्ञानवर्धक है। एक बार यह पुस्तक अवश्य पढ़ने योग्य है। इस पुस्तक का मूल्य एक सौ साठ रुपये है। आप एक बार यह पुस्तक अवश्य पढ़ें। इस पुस्तक को खरीदने या इसके बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए आप जयवीर सिंह जी से संपर्क कर सकते हैं। ईमेल आईडी है Sahitya Darpan Bharat at Gmail dot com. Mobile और व्हाट्सएप नंबर है नौ छः पाँच शून्य शून्य तीन तीन चार तीन तीन।